Hello everyone, welcome back to our channel GDC eTutor. जी हाँ, Maharashtra ZILHA PARISHAD के अंदर जो भी फार्मेसी ऑफिसर की वैकेंसी, Maharashtra NHM के अंदर pharmacist और Maharashtra Arogya Vibhag के अंदर भी जो भी pharmacist और फार्मेसी ऑफिसर की वैकेंसी निकली हुई है, उसके कंप्लीट सिलेबस के अकॉर्डिंग हमारे इस चैनल पे कंप्लीटली फ्री एमसीक्यू सेशन चल रहा है, विथ Explanation चल रहा है, टोटली फ्री है, जिसकी प्लेलिस्ट भी बनी हुई है इस चैनल पे जिला परिषद नाम से। वहां पे जाके आप सारे सब्जेक्ट के एमसीक्यू को प्रैक्टिस कीजिए, अपने तैयारी को बूस्टअप कीजिए और आने वाले एग्जाम में अपनी एक सीट ग्रैब कीजिए। उसी कड़ी में हम जो पढ़ा रहे थे, क्या पढ़ा रहे थे? Hospital and clinical pharmacy. Hospital and clinical pharmacy के अंदर अब तक हमने तीन पार्ट करा दिया था, ये आपका चौथा पार्ट होने वाला है। इसमें हम देखेंगे कि हॉस्पिटल एंड क्लिनिकल फार्मेसी से किस किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं, उसका Explanation समझेंगे, उससे भी क्वेश्चन बनते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, इसे इग्नोर भी मत कीजिएगा। क्लियर है? पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी क्वेश्चन मिस ना होने पाए। जी हाँ, चलिए देख लेते हैं आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन होने वाला है क्या है डियर। पूछा है medication which must be prepared by following a specific recipe और formula usually because they are not available commercially are called. हाँ जी, ऐसा मेडिकेशन, ऐसी दवाइयां जो कि प्रिपेयर की जाती है किसी फार्मूला या किसी रेसिपी को फॉलो करके बनाई जाती हैं। क्यों? क्योंकि ये कॉमर्शियली मार्केट में अवेलेबल नहीं होती हैं। तो ऐसे फार्मूलाज को हम क्या बोलते हैं? ऐसे मेडिकेशन, ऐसे प्रिपरेशन को हम क्या बोलेंगे? कंपाउंड्स बोलेंगे, या फिर प्राइवेट कंपाउंड्स बोलेंगे, या फिर एक्सटेम्पोरेनियस कंपाउंड बोलेंगे, अथवा कुछ भी नहीं बोलेंगे। तो देखिए, ऐसे मेडिकेशन जो कि स्पेसिफिक रेसिपी फार्मूला को देखकर बनाए जाते हैं, मार्केट में अवेलेबल नहीं होते हैं, उन्हें हम एक्सटेम्पोरेनियस कंपाउंड बोलेंगे। जी हाँ, क्या बोलेंगे? एक्सटेम्पोरेनियस कंपाउंड बोलते हैं, जो कि मार्केट में अवेलेबल नहीं होता और ये pharmacist के द्वारा ही प्रिपेयर किया जाता है। क्लियर है? आगे चलते हैं। अगला यहाँ पे क्वेश्चन क्या होने वाला है? Which of the following is not a component of total parenteral nutrition. जी हाँ, टोटल पेरेंटरल न्यूट्रिशन क्या होता है? आईवी रूट के द्वारा जब हमारे पेशेंट को दिया जाता है ना, है ना, जो कि आपके बॉडी में न्यूट्रिशनल, जो आप जैसे इलेक्ट्रोलाइट हुआ, प्रोटीन हुआ, विटामिन हुआ, अमीनो एसिड, ये सब दिया जाता है। तो भैया यहाँ पे टोटल पेरेंटरल न्यूट्रिशन का कौन सा यहाँ पे कंपोनेंट नहीं है? तो देखिए, अमीनो एसिड ये भी आपके टोटल पेरेंटरल न्यूट्रिशन में मिला होता है, फैट्स भी मिला होता है, विटामिन्स भी मिला होता है, लेकिन फाइबर नहीं होता। जी हाँ, टीपीएन के अंदर क्या चीज नहीं होता? फाइबर नहीं होता। पूछा है नॉट, तो नॉट पूछा है तो यही फाइबर आपका राइट आंसर होने वाला है। क्लियर है? देख सकते हो टोटल पेरेंटरल न्यूट्रिशन जो आपका वेंस वगैरह के द्वारा दिया जाता है पेशेंट को। एक मिक्सचर होता है अलग अलग कंपोनेंट का, जिसमें लिपिड इमल्सन हुआ, डेक्सट्रोज हुआ, अमीनो एसिड हुआ, विटामिन हुआ, इलेक्ट्रोलाइट हुआ, मिनरल हुआ, ट्रेस एलिमेंट हुआ, ये सारी चीज़ें टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन के अंतर्गत आते हैं। थ्री माइक्रोन्यूट्रिएंट जैसे लिपिड इमल्सन, प्रोटीन और डेक्सट्रोज भी होता है यहाँ पे। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या होने वाला है, What is the appropriate area for preparing total parenteral nutrition solution? हाँ जी, जो आईवी बैग वाला, जो आईवी से चढ़ाते हैं, पानी चलता है, ग्लूकोज चढ़ता है, तो ये जो बनता है जहां इसे प्रिपेयर किया जाता है तो उसका एरिया कैसा होना चाहिए, किस एरिया में इसको बनाएंगे, खुले एरिया में या पेशेंट के बेड साइड पे बनाएंगे या कोई स्पेसिफिक जहां पे माइक्रोब वगैरह ना हो वहां बनाएंगे। तो देख लेते हैं ऑप्शन कहाँ बनाएंगे। In the central supply department, जहां सप्लाई होती दवा ववाओं की वहां बनती है, या फिर under the laminar flow hood in the pharmacy, pharmacy के जो laminar flow hood, laminar flow hood जहां पे एकदम बैक्टीरिया वगैरह नहीं आते हैं, एकदम माइन्यूट से माइन्यूट पार्टिकल भी नहीं एंट्री ले पाते हैं, वहां बनाया जाएगा, या फिर क्लीन मेडिकेशन रूम में नर्सिंग डिवीजन के पास, या फिर पेशेंट के बेड साइड पे। तो भैया बेड साइड वगैरह पे नहीं बनाया जाएगा, नहीं नर्सिंग स्टेशन पे, नहीं सप्लाई डिपार्टमेंट में बनाया जाएगा, तो लेमिनार फ्लो हुड के अंडर फार्मेसी के अंदर, ठीक है, जहां पे कोई भी कंटामिनेशन के चांसेस न हो वहां पे इसे प्रिपेयर करा जाता है। किसे? टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन को। देख सकते हो ना, लेमिनार एयर फ्लो कुछ ऐसा दिखता है जहां पे एकदम माइक्रोब्स या बैक्टीरिया या जितने भी छोटे-छोटे पार्टिकल हैं वो आपके पेरेंटल प्रोडक्ट में नहीं आ सकते और कंटामिनेशन नहीं हो सकता। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, What is the source of protein use in total parenteral nutrition? जी हाँ, टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन के अंदर जो प्रोटीन होता है उसका सोर्स क्या होता है? Alpha globulin, casein amino acid, free amino acid या इम्यूनोग्लोबुलिन। तो भैया टीपीएन के अंदर जो प्रोटीन होता है ना, मेनली उसका सोर्स होता है फ्री अमीनो एसिड। हाँ जी, क्या होता है? फ्री अमीनो एसिड टीपीएन के अंदर आपके प्रोटीन का सोर्स होता है, जो आपके मेन अमीनो एसिड होते हैं ना, वही। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या होने वाला है, the regimen of time for the delivery of cyclic total parenteral nutrition therapy is usually how many hours. जी हाँ, यहाँ पे पूछा गया है जो साइक्लिक, जी हाँ, साइक्लिक टीपीएन होता है, यानी जो आपका बोतल वगैरह चलता है, आईवी जो सोल्यूशन चढ़ता है, वो रिपीटेडली अगर चल रहा है तो उसका टाइम ड्यूरेशन कितना होना चाहिए? दो से चार घंटे होना चाहिए, छह से दस घंटे, आठ से बारह घंटे या बारह से अट्ठारह घंटे मिनिमम होना चाहिए। बताइए। तो भैया साइक्लिक टीपीएन की बात कर ली जाए तो मिनिमम आपका यहाँ पे बारह से अट्ठारह घंटे तक चलता ही चलता है। जी हाँ, एक खत्म हुआ दूसरा लगाया, दूसरा खत्म हुआ तीसरा लगाया, ऐसे कर करके हमारा साइक्लिक टीपीएन होता है। मेनली आपका बारह से अट्ठारह घंटे उसका ड्यूरेशन होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है what substance are generally added to total parenteral nutrition solution. हाँ जी, टीपीएन सॉल्यूशन के अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं? अभी तो हमने कुछ देर पहले स्लाइड में देखा था, इलेक्ट्रोलाइट हुआ, विटामिन हुआ, प्रोटीन हुआ, यही तो, तो होता है। चलिए क्या-क्या होता है? Electrolyte, trace element and vitamin, ये होगा, या फिर anti fungal agent, electrolyte and vitamin नहीं, या फिर इलेक्ट्रोलाइट एंटी हिस्टामिनिक एगोनिस्ट या विटामिन नहीं, citrate preservative and electrolyte vitamin नहीं। सिंपली आपका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। टीपीएन के अंदर आपका इलेक्ट्रोलाइट होगा, ट्रेस एलिमेंट और विटामिन होते हैं। क्लियर है? ऑप्शन ए यहाँ पे देख सकते हो, ये सारे हमारे टीपीएन के कंपोनेंट हैं, ये भी है, ये भी है, है ना, ये सारी चीजें हैं। ठीक है, देख सकते हो। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? Which of the following are common indicator for total parenteral nutrition therapy. जी हाँ, टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी कब दी जाएगी, इसका क्या इंडिकेटर है कि पेशेंट किस कंडीशन में हो तब हम उनको आईवी सॉल्यूशन या बैग लगाएँ या टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन दें। कब हो? जब पेशेंट कोमा में हो या सिट्रेट टॉक्सिसिटी हो या बावल की कोई सर्जरी हुई हो तब दी जाती है, या <clears throat> किडनी फेल्योर हो या गैस्ट्रो क्यूटेनियस फिस्टुलस वाला समस्या हो या हेपेटिक फेल्योर हो या फिर हाइपर मेटाबॉलिक स्टेटस हो या माल अब्जॉर्प्शन हो एटर्नल थेरेपी का, या फिर फिल्ट्रेशन मल्टीपल ट्रॉमा हो या फिर बावल रेस्ट से रिलेटेड आपको ज़रूरत हो पेशेंट को तब दी जाती है। तो बताइए, तो मेनली आपका किस कंडीशन में टीपीएन दिया जाएगा? देख लो भैया, हेपेटिक फेल्योर हो, लीवर का डैमेज हो, समस्या हो, हाइपर मेटाबॉलिक स्टेटस वाली समस्या हो, माल अब्जॉर्प्शन वाली समस्या हो, तब आपका टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन दिया जाता है पेशेंट को, है ना। यहाँ पे आप देख सकते हो अलग अलग कंडीशन में। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है total parenteral nutrition is a method of. जी हाँ, टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन एक मेथड है किसका? Feeding that bypass the gastrointestinal tract. जी हाँ, टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन दोगे तो जीआईटी में तो देते नहीं हो आप, वेन वगैरह में ही तो देते हो, तो ये तो सही हो गया कि भैया ये जीआईटी को बाईपास कर देता है। साथ ही साथ टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन एक स्पेशल फॉर्मूला होता है जो कि वेन के द्वारा द्वारा दिया जाता है और न्यूट्रिएंट बॉडी में प्रोवाइड करता है। तो यही तो काम हुआ, बिल्कुल ये भी सही हुआ। फिर टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन यूज किया जाता है जब कोई पेशेंट हमारा <clears throat> माउथ द्वारा फ्लूइड वगैरह नहीं ले सकता, उस कंडीशन में नहीं होता, तब दिया जाता है। तो ये भी सही है। तो ऑल ऑफ the above यहाँ पे स्टेटमेंट टीपीएन के रिगार्डिंग सही है कि नहीं सही है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन क्या हुआ, एक ऐसा वे है जिसमें आपका मेनली आपका जीआईटी बाईपास हो जाता है, है ना। कोई अगर मुंह से नहीं ले पा रहा है तो उसको टीपीएन के थ्रू दे दिया, न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या होने वाला है। पूछा गया है use of antagonistic drug leads to which type of incompatibility, physical incompatibility, chemical incompatibility, therapeutic incompatibility या नन ऑफ the above. तो भैया एंटागोनिस्टिक ड्रग मतलब दो ऐसे ड्रग जो कि एक दूसरे के एक्शन को अपोज कर दें, एंटागोनाइज कर दें, खत्म कर दें, तो एक्शन को, थेरेपेटिक इफेक्ट को कम कर दें या एंटागोनाइज कर देना, तो किस प्रकार की इनकम्पेटिबिलिटी हुई, थेरेपेटिक इनकम्पेटिबिलिटी हुई कि नहीं हुई, है ना। एंटागोनिस्टिक अगर ड्रग है तो आपका थेरेपेटिक इनकम्पेटिबिलिटी देखने को यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पे जैसे आपका एग्जांपल हिपेरिन अगर एंटीबायोटिक के साथ दे सकते हो, दोगे तो आपका एंटागोनिस्टिक एक्टिविटी है इसकी, तो थेरेपेटिक इनकम्पेटिबिलिटी में आया, जिससे आपका एंटीबायोटिक की स्टेबिलिटी घट जाती है, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है precipitation is which type of incompatibility. भैया जैसे मान लीजिए इमल्सन है, सस्पेंशन है, उसके पार्टिकल नीचे बैठ गए, बैठ गए तो इनस्टेबिलिटी है, इनकम्पेटिबिलिटी है, किस प्रकार की? तो भैया नीचे बैठ जाना कोई थेरेपी का समस्या तो है नहीं, केमिकल रिएक्शन यहाँ तो हो नहीं रहा है, सिंपली फिजिकल इनकम्पेटिबिलिटी हो रही है कि नहीं हो रही है, प्रेसिपिटेशन। तो यहाँ पे कौन सा टाइप ऑफ इनकम्पेटिबिलिटी है, फिजिकल। जी हाँ, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट हो जाएगा, देख सकते हो जब प्रेसिपिटेशन वाली समस्या आती है तो आपका फिजिकल इनकम्पेटिबिलिटी आ जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या होने वाला है, पूछा गया है therapeutic incompatibility may include following manifestation. जी हाँ, थेरेपेटिक इनकम्पेटिबिलिटी क्या क्या चीजें रख सकती है, यहाँ पे ड्रग का इंटरेक्शन, जी हाँ एंटागोनिस्टिक एक्टिविटी हो सकती है, इंटरेक्शन हो सकता है तो थेरेपेटिक इनकम्पेटिबिलिटी देखने को मिल सकती है। सिनर्जिस्टिक इफेक्ट से थेरेपेटिक इनकम्पेटिबिलिटी हो सकती है, और चेंज इन विस्कोसिटी, ये तो आपका फिजिकल इनकम्पेटिबिलिटी का एग्जांपल है, तो ये नहीं होगा। ए और B, both A and B यहाँ पे थेरेपेटिक इनकम्पेटिबिलिटी के क्या है एग्जाम्पल्स हैं कह लीजिए, या उसके घटक हैं, उसका अगर ये सारी चीजें होगी तो समझ लीजिए थेरेपेटिक इनकम्पेटिबिलिटी भी देखने को मिल जाएगी। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट होने वाला है, ठीक है, कि अगर डोजेज में एरर हो गया, रॉन्ग डोज या रॉन्ग डोजेज फॉर्म दे दिया तब थेरेपेटिक इनकम्पेटिबिलिटी हुई, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड ड्रग दे दिया, है ना, सिनर्जिस्टिक एंटागोनिस्टिक ड्रग दे दिया, ड्रग इंटरेक्शन हो गया, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला question, the changes in the formulation is needed with a compound having equal therapeutic value to overcome incompatibility is which type of incompatibility. हाँ जी, किसी फॉर्मुलेशन में चेंज कर देना, फॉर्मुलेशन को ही चेंज कर देना, किसके साथ, equal therapeutic value, equal therapeutic value वाले फॉर्मुलेशन से तो ये किस प्रकार की इनकम्पेटिबिलिटी को रोकता है या इसे हम किस प्रकार की इनकम्पेटिबिलिटी बोलेंगे या रोकने को बोलेंगे, ठीक है। एडजस्टेड इनकम्पेटिबिलिटी, टॉलरेटेड, थेरेपेटिक या नन ऑफ the above. तो भैया फॉर्मुलेशन में जब चेंज किया जाए इक्वल थेरेपेटिक वैल्यू वाले कंपाउंड से तो उसे हम बोलेंगे एडजस्टेड इनकम्पेटिबिलिटी। जी हाँ, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, एडजस्टेड इनकम्पेटिबिलिटी बोला जाएगा। जी हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हो जब हम इक्वल थेरेपेटिक वैल्यू वाले प्रोडक्ट से हम चेंज करते हैं एक फॉर्मुलेशन को, है ना, तो वो आपका एडजस्टेड कहलाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, there are how many types of pharmaceutical incompatibility. अभी तक क्या देखा, फिजिकल, केमिकल, थेरेपेटिक, तीन प्रकार का ही तो देखा इनकम्पेटिबिलिटी। तो ऑप्शन यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो option C, physical, chemical and therapeutic incompatibility. याद कर लेना, बहुत ज्यादा क्वेश्चन इससे पूछा जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या होने वाला है, इनकम्पेटिबिलिटीज में अकर ड्यूरिंग। इनकम्पेटिबिलिटीज कब होती हैं भैया, कब अकर होती हैं? ड्यूरिंग <clears throat> कंपाउंड एंड फॉर्मुलेशन होती हैं बिल्कुल, ड्यूरिंग मैन्युफैक्चरिंग एंड पैकेजिंग वहां भी होती है इनकम्पेटिबिलिटी, या during dispensing, storage and administration, हर जगह हर एक स्टेप पे इनकम्पेटिबिलिटी होने के चांसेस हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो कहाँ कहाँ हो सकता है, कंपाउंडिंग के दौरान भी, फॉर्मुलेशन के दौरान भी, मैन्युफैक्चरिंग, पैकेजिंग के दौरान भी, डिस्पेंसिंग के दौरान भी। तो ये सारे के सारे स्टेप्स हैं जहां इनकम्पेटिबिलिटी होने के चांसेस हैं। ठीक है, <clears throat> चलिए अगले चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। An improperly prepared solution when administered can have very serious consequences like. हाँ जी, अगर कोई गलत ढंग से बनाया हुआ, इम्प्रॉपरली तरीके से बनाया हुआ सोल्यूशन है या कोई भी प्रोडक्ट है, अगर हम एडमिनिस्टर करते हैं तो क्या-क्या सीरियस इफेक्ट या क्या-क्या सीरियस कंसिक्वेंसेस बॉडी में देखने को मिल सकते हैं। तो सबसे पहली बात, इन्फेक्शन हो सकता है, सभी जानते हो सकता है। इम्बोली यानी कि ब्लड वगैरह क्लॉट हो सकता है, थक्का वगैरह बना सकता है, बिल्कुल। ऑक्लूजन, इसमें भी बॉडी में क्या होता है, दिक्कत होती है, है ना, तो वो आपका ऑक्लूजन भी हो गया, इम्बोली भी हो गया और इन्फेक्शन। तो ये तीनों के तीनों यहाँ पे कंसिक्वेंसेस देखने को मिल सकते हैं ड्यूरिंग अगर कोई इम्प्रॉपरली प्रिपेयर्ड सोल्यूशन हमने एडमिनिस्ट्रेट कर दिया। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो इन्फेक्शन, इम्बोली और ऑक्लूजन, ये सब डेंजरस हो सकते हैं हमारे बॉडी के लिए। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, the I M, I O, both N B या IV route is most dangerous route of administration because it bypass all the body natural barrier. हाँ जी, ऐसा कौन सा रूट है पेरेंटल का जो कि बहुत डेंजरस भी होता है? क्यों? क्योंकि ये बॉडी के सभी बैरियर सिस्टम को, नेचुरल बैरियर सिस्टम को पास आउट कर देता है, बाईपास कर देता है। आईएम रूट, आईओ रूट या फिर इंट्रावेनस। तो भैया राइट आंसर इसका होने वाला है आईवी रूट। हाँ जी, इंट्रावेनस रूट एक ऐसा रूट है डायरेक्टली ब्लड में, डायरेक्टली आपका ब्लड में प्रोडक्ट जाता है, कोई बैरियर यहाँ पे नहीं लगता, ठीक है। तो ये आपका आईवी रूट कह सकते हो, डेंजरस भी होगा और कभी-कभी किन्हीं किन्हीं केस में फास्टेस्ट है तो फायदेमंद भी है, है ना। तो ये बात हो गई। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है the intravenous admixture product should be, जो आईवी एडमिक्सचर प्रोडक्ट टीपीएन वगैरह वो क्या होना चाहिए? Should be free from contamination होना चाहिए, यानी कि बैक्टीरिया फ्री, पार्टिकल फ्री या अलग जो मटेरियल है वो फ्री होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए भैया। या सोल्यूशन शुड बी क्लियर, यानी कि सारे मेडिसिन हमारे डिसॉल्व होने चाहिए, बिल्कुल ये भी सही बात है। बोथ ए एंड बी या नन। तो भैया जाहिर सी बात है, आसान से देख सकते हो, बोथ ए एंड बी यहाँ पे राइट होगा भैया, क्लियर भी हो, साथ ही साथ यहाँ पे सारा फ्री फ्रॉम कंटामिनेशन भी हो। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, intravenous administer are mixture, suspension, small volume parenteral, large volume parenteral, to which one or more additional drug or solution have been added. चलिए बताइए आईवी एडमिक्सचर क्या होता है भैया? एक तरह से small volume parenteral, suspension, mixture या लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल जिसमें एडिशन होता है ड्रग्स का, है ना, तो वो हम क्या बोलते हैं, एलवीपी बोले तो लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल, ठीक है, आईवी एडमिक्सचर बोलते हैं, ध्यान दे देना, आईवी एडमिक्सचर बोलते हैं, लार्ज वॉल्यूम स्टेराइल फ्लूइड होता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला है the drug added to an IV solution is called. हाँ जी, आईवी सॉल्यूशन में जब कोई हम ड्रग ऐड करते हैं ना तो उसे हम क्या बोलेंगे, एक्सीपिएंट बोलेंगे, एनएसीएल बोलेंगे, डेक्सट्रोज बोलेंगे, एडिटिव बोलेंगे। तो भैया उसको सिंपली हम बोलते हैं एडिटिव। हाँ जी, अगर आईवी सॉल्यूशन में ड्रग डालेंगे तो उसे हम एडिटिव बोलेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, यहाँ पे देख सकते हो, है ना, और वो सारी चीजें प्रोडक्ट को हम एड मिक्सचर बोलेंगे, ठीक है, एड मिक्सचर बोलेंगे, ठीक है, आईवी एड मिक्सचर, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला और आज का लास्ट क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे खाली स्थान है, admixture, suspension, IV admixture या emulsion is the preparation of pharmaceutical product that require the measured additive of medication 250 ml और लार्जर बैग और बॉटल ऑफ आईवी फ्लूइड। हाँ जी, यानी कि यहाँ पे कौन सा ऐसा प्रिपरेशन है फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट का जो कि क्या रिक्वायर करता है, एडिटिव, मेजर एडिटिव हमारा मेडिकेशन का उसमें डलेगा, किसमें, 50 एम एल या उससे larger bag of IV fluid में, तो उसे हम आईवी एडमिक्सचर ही तो बोले थे अभी, है ना। एडिटिव डाले हमने ढेर सारे 50 एम एल या उससे बड़े, तो लार्ज वॉल्यूम पेरेंटरल हो गया और उसको हम आईवी एडमिक्सचर भी बोल दिए, ठीक है। तो यहाँ पे आईवी एडमिक्सचर इसका राइट आंसर हो जाएगा, एडमिक्सचर सिस्टम, ठीक है। चलिए, सो ये था आपका हॉस्पिटल एंड क्लिनिकल फार्मेसी का पार्ट नंबर 4। अब इसके बाद एक पार्ट और बचेगा। सारे पार्ट को अगर एक बार देख लोगे ना तो हॉस्पिटल फार्मेसी के आप कंप्लीट सारे क्वेश्चन कर जाओगे। इसी तरीके से सूटिक्सकोलॉजी, कोग्नोसी, केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री, सारे सब्जेक्ट का अलग-अलग एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा आपको वीडियो मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा। अब हम मिलते हैं आपसे हॉस्पिटल एंड क्लिनिकल फार्मेसी के पार्ट नंबर 5 में। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। Thank you so much, all the very best.